हाई गाईज कैसे हैं आप लोग वेलकम बैक तो मैं चैनल तो आज का ये वीडियो मैं मोख्ष का न 11 मन्त का रूटीन शेयर करने वाली हो वैसे देखा जाए न तो 9 से ही जो 12 महिने के बच्चे होते हैं उनके रूटीन एकदम सेम ही होता है थोड़ा बहुत अकर इधर उदर होता है थोड़ा सा उłलीपिंग डिया जाते थोड़ा सा जाता है एक साल की होते होते बच्चों को अप सारे ही खाना इंट्रोडिउस आइं जिनको भी जरूरत है आपकी फ्रेंट सेर्कल में फैमिली में उनको जरूर शेयर करिएगा अगर मेरे चैनल पर नए है प्ली सब्सक्राइब करिएगा तो अगर सुबा उठनी की बात करो तो मोक्स न छे से साथ बजे के अंदर उठता है जैसे मैं उठती हूँ मेरी बड़ी शे की फ्रेश करिए बहुत अच्य से माहिका के साथ भेलता है जब तक माहिका स्कूल जाते है चाही हूँ थोड़ा बहुत नीद भी आए न तो माहिका जैसे स्कूल जाते है तब तक तो खेलता ही रहता है तो इस वक्त में उसको फीड ही कराती हूं और बच्चे कितना पहला नैप लेता है, नाइन टू नाइन थर्टी हो जाता है, उड़ते उड़ते, तो मैं यहां पे आज बिनाओंगी सूजी, किसी दिन होता है कि मैं यहां पे सूजी का हलवा बना देती हूँ, mostly मोक्ष को मीठा नहीं पसंद आता है तो मैं उसको मीठा वाला खाना आजकर avoid ही करती हूँ देना तो आज मैं सूजी के साथ गाजर मिक्स करके दे रही हूँ carrot वैसे भी carrot में थोड़ा सा sweetness होता है तो आप इसको खीर की तरह भी ले सकते हो सूजी और गाजर का खीर और मैं सूजी का उपमा भी मैं आपको शेर करूँगी आगे कि मैं मोक्ष को कैसे देती हूँ यह आप चाहो तो breakfast में दे सकते हो आप चाहो तो इसको डिनर में भी दे सकते हो सिर्फ और सिर्फ सूजी मत देना बच्चे को खीर बना के इस एज में बहुत सरे वेजीस आड़ करना ताकि बच्चे को बहुत nutrition भी मिले and vitamins मिले साथ इसाथ उनको tummy बहुत अच्छे सा फील हो जाएगा तो मैंने पहले सूजी को थोड़ा सा भून लिया आप चाहो तो घी में भून सकते हो मैं घी थोड़ा सा लास में अड़ कर लेती हूँ फिर मैं oil वगरा कुछ अड़ नहीं करती गरम पानी ले लेती हूँ क्योंकि मैं आज ये खीर की तरह सा बना रही थी थोड़ा सा कैरट एंड सूजी का तो जब पानी गरम हो गया थोड़ा सा कैरट एंड करा थोड़ा सा वन इसमें जीरा एड करा है थोड़ा सा एंड नमक इसमें एड करा है एंड इसमें फिर सूजी एड करके अच्छे से mix कर लूँगी जैसे कोई lumps नहीं रहेगा जीरा इसी के लिए आड़ करा कि बच्चों को digestion में जीरा बहुत अच्छे से काम आता है इसी के लिए आप चातो इसको avoid भी कर सकते हूँ मैं mostly मूख से खाने में ऐसे spices थोड़े बहुत आड़ कर लेती हूँ इसी तरीके से आप बच्चों को इसेज में spices इंट्रोडूस भी कर सकते हो अभी देखो इसको consistency कैसे रखना है दो एक साल का जो बच्चा होता है वो सारे चीज़े खा लेते हैं भी तक रही खाती है थोड़ा सा इसको लाइट करते हैं जैसे बच्चे खा सकते हैं यह बहुत ही अच्छे से बहुत लंबे टाइम तक बच्चों का स्टमक फिल करके रखता है एक और रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, एक तो हुआ सूजी और गाजर का हलवा की तरह मैंने बनाया, दूसरा जो है मैं यह उपमा आपके साथ शेयर करूँगी आप चाहो तो सूजी को ना पहले से भुन के रख सकते हो, यहाँ पर सूजी को मैंने दो से तीन चमच सूजी लिया है, उसके बाद मैं इसमें पानी एड़ करके उसको बॉल करने के लिए रख दूँगी इसमें अभी जो भी spices इसको एड़ करने होते हैं वो एड़ करूँगी बहुत बार ऐसा होता है कि जिस ताम मैं breakfast बनाती हूँ मैं इस वक्त मोक्स को उठा के रखा वाई गोदी करके तो वो उठ जाता है तो उसको पकड़ पकड़ के ही मुझे उसके लिए breakfast बनाना पड़ता है तो जैसे पानी गरम हुआ मैंने इसमें अड़ करा थोड़ा सा हल्दी थोड़ा सा जीरा अड़ करा है पिपर पाउडर थोड़ा सा मैंने इसमें आड़ करा है चुटकी भर नमक भी मैंने इसमें आड़ करा हुआ है अभी देखो मैं उपमा में आज सिर्फ और से पोटेटो ग्रेट करके आड़ करा हुआ है तक कि वो जो वो भी अच्छे से गल जाएगा इसके साथ मिक्स हो जाएगा अगर ऐसे उप्मा बना के देते हो ना बच्चे बहुत रस्मी बहुत ही लंबे टाइम तक ना उनको भूक नहीं लगती है अगर इसको खाके भी अगर किसी के बच्चे सो जाता है तो बहुत लंबा नाप लेते हैं मोस्ली मोक्ष का रूटीन ऐसा होता है कि वो बेकफस्ट लेने के बाद एक देड़ घंटा अराम से खेलता है और उसका सोना वगरा कुछ होता नहीं है और उसके बाद जैसे कि मैंने बता है पानी करम होने के बाद ना सूजी आड़ करा और इसको बहुत ज़्यादा ड्राइ ड्राइ करके बच्चे को मत देना वो लोग नहीं पसंद करेंगे थोड़ा सा जैसे उनको semi solid होता ना उस consistency में ही उपमा देना ताकि बच्चे को मतलब खाने में बहुत easy रहेगा अगर सूजी थोड़ा सा क्या होता है खाने के बाद बच्चे को प्यास बहुत लगती है तो थोड़ा सा ध्यान रखना बच्चे को थोड़ा सा पानी भी देते रहना बीच में अगर चाहिए तो कुछ इस consistency होता है थोड़ा सा थंडा होने के बाद बच्चे को मैं अराम से feed कर देती हूँ और उसके बाद वो अराम से एक धर गंटा खेलता है परेशान करता है पूरे गर का समानी धर उधर कर लेता है इस age में बहुत सारे बच्चे चलने लग जाते हैं स्टार्ट करने लग जाते हैं मेरी बड़ी बेटी इस age में 11 मत में उसने चलना स्टार्ट कर लिया था बट कुछ बोल रहे हों तो अगर आप अपके एक्सप्रेशन को फील कर पाते हैं इस टाइम पर गुस्सा करते हो जूट मूट के तो उनको भी पता चलता कि कुछ हो रहा है आप ट्राइक करना जितना आप इस टाइम पर बच्चों के साथ इंटरेक्ट करोंगे ना उनकी इतने अच्छे से आपके साथ बीना एक्सप्रेशन के तुरू अपने लैंग्वेज में आपके साथ इंटरेक्ट करेंगे आपको भी बहुत जादा मज़ा आएगा इसी के लिए बच्चों के साथ जितना हो सकता है बच्चा जभी भी जगा हुआ है उसके साथ टाइम बहुत ही रेर होता है बड़ इस टाइम पर बच्चे कोई के होते कि बहुत जादा वाट्स भी बोलने लग जाते है दो दो चिसे वाट्स होते है उस तरीके से फिर 7.11 वजे तक मैं उसको मालिश करके नहलाने के लिए त्यार कर लेती हूँ ढरह वजे से लेके 12. f2 बारह भी नहीं होता है उससे पहले ही वो 12.15 तक नहीं वो सो जाता है जो उसका होता है दिन में दूसरा थैप लेकर सोता है अफकोर जब भी बच्चा सोएगा उससे पहले आप उसको फीड जरूर करवा देना क्योंकि हम चाहें कितना भी ब्रेक्फस्ट कराएं बच्चे जब खेलते हैं थोड़ा दिर के लिए दुबारा से उनको भूक लगती है अगर आप खाली पेट सुला दोगे ना तो बच्चे बहुत जल्ली उड़ जाएंगे नीन द डर्ट रहता है तो बहुत इसरे निकल जाता है अच्छे से क्रीम वगएरा भी लगा दिया और वाइटमिन जैसे ड्रॉप्स की बात करें हम लोग क्या क्या देते हैं तो इस हीच में वही सेम रहता है एक साल तक के बच्चों को अल्मूस्ट सेम ही रहता है जैसे वाइटम हम लोग खाते हैं घर पे वही मैं उसको खाने के लिए दू तक कि बाद में थोड़ा सा इजी हो जाए उसके लिए अलग ना बनाना पड़े अफकॉस मैं तड़के में पहले क्या होता था दो से तीन में यहाँ पे लाल में चैड करती थी तो ताकि दाल थोड़ा से रहता है बच्चों के लिए तो यही वाला दाल कभी कभी क्या करते हैं राइस होता है उसको मैं अलग से बना लेती हूं बहुत ही नरम-nरम करके अड़ उसमें मैं यही वाला डाल आड़ करके दाल चावल की तरह भी मैं मौक्ष को खिलाती हूं तो आप चाहे तो ऐसे भी तो खिचडी के लिए जैसे मैंने चावल और मोंग दाल को भिगो के रखा हुआ था थोड़ा सा घी मैंने अड़ करा है इसमें आप चाहो तो पोटेटो मैंने इसमें अड़ करा है पीस अड़ करा है कभी-कभी क्यारट करती हूं कभी किसी दिन अगर थोड़ा से इविन अभी तक non-wage start नहीं करा है अगर आप चाहो तो जैसे यह वाला जो खिचडी बना रहे हो ना तो यह आप लोग 8 महीने से लेके नौ महीने से लेके आप लोग बच्चे को देना start कर सकते हो अब तो फिर खिचडी में बच्चों को मत देना तो लंच में मेरा यही मोसली होता है दाल चावल रहता है या तो फिर खिचडी में बहुत सरे सब्सक्राइब बच्चों को देना जी आड़ करके देती हूं और अल्मोस्ट उसका यही लंच रहता है लंच में कोई जादा डिफरेंच नहीं रहता है वेजटेबल किसी दिन जो भी मेरे पास घर में एविलेबल होता है वो में दे देती हूं उसके बाद ना साड़े-दोबज तक हम लोग चले जाते हैं द बाद वो एक और तीसरा नाप लेता है जिनका जोकि बस एक घंटा देर घंटे का नाप होता है उसका एंड हा इस टाइम पर मोख्ष का क्या होता है वो सोफा पकड़के खड़ा होने लग जिया है इधर से इस कॉर्णर से उस कॉर्णर तक अपने से बिना सपोर्ट मतलब ह नमारे सोफा को सपोर्ट ले लेकि वो चलना प्रैक्टिस करता है कभी-कभी खुद से ही करता है या तो अगर उसकी दीडी डैंस करती है तो उसके साथ इंजॉय करता है साथ ही साथ ये मेरा घर एकदम मैसी होके रहा है यहाँ पे तो मेरा घर मोस्ली मेरे बच्चे गंदा करेंगे एंड मैंने माही के साथ देखा हुआ है कि एक सर्टन इस तक ही ऐसा होता है उसकी बात बच्चों को यह सब खेलना खिलोने फेकना इन सब अभी तो माही काफी और गनाइज हो गई है वो खुद से ही यह सारा टॉइस उठा के रख देती है तो इसी के लिए इन सब बातों के लिए में बहुत बॉदर नहीं करती हूँ और मोक्शन वाही दोनों के साथ मेरा बहुत एंजॉय रहता है मेरे पूरे दिन में इसी के साथ टाइम चला जाता है तो मेरी एक छोटी से एडवाइज रहेगी जो भी मेरी तरी मम्मी है या तो फिर जिनके दो बच्चे हैं तो फिर न्यू भी मम्मी बनी है ना तो घर साफ करना खिलो अने फैल गए है कपड़े तैर नहीं हुए है यह नहीं है वो नहीं इन सब पे ध्यान बिल्कुल भी मत दो थोड़े से टाइम के बाद बच्चे बड़े हो जाएंगे तो आपको पूरा घर नीट आप होता है इस टाइम का वो थोड़ा से चिड़ चिड़ा करके ही उड़ता है पट आधा गंटे के बाद रात में ही सोता है जाके लंबे टाइम तक खेलता है अपने दीदी के साथ यहां पे शाम में जो उसको कितनी बार बच्चों को आप लोग फीड कर सकते हो तो चार स पांच बार दे सकते हैं या आपका बच्चा कभ जगता है जुअ क्या कर आए कि से ओक पर पर फ्रूड दे सकते हैं इस शाम के ताइन पर स्थे सकते हैं तो इस चाहरोगी दिख कभी सचित तो वहाँ पर बैड़ता है कुछ हाथ पैर नहीं लगाता है इदर उदर अभी जब अकेले रहते हैं हम लोग तो कहीं सारी चीज़े इसी तरीके से मैनेज करना पड़ता है इन बच्चों के साथ मैं उसको ऐसे ही नहीं चोड़ सकती कभी कभी माही का होमवर करती है इस टाइ तो आप जब दो बच्चे हो जाते हैं आपके तो आप इसी तरीके से मैनेज कर सकते हो कि दोनों बच्चे को एकी चीज़ खिलाने की आदत करो तो आपके लिए थोड़ा सा एजी रहे और बच्चे भी इंजॉई करें कोशिश करना दोनों बच्चे को इकठे बिठाके खि सकते अगर आपका बच्छा मेट्या काना नहीं पसंद करता है तो मैं शुगर की क्वांटिरी शुगर तो एड़ करती हूं लेकिन थोड़ा सा कम एड़ करती हूं फिर पानी एड़ करके आपको बैटर की तरह बनाना होता है बहुत जादा लिक्विडी लिक्विडी को आज तो क्या करना है थोड़ा सा घी लगा कि आप लोग इसका चोटा सा जैसे मौक्ष की एज के बच्चे खाते वह बहुत बड़े बड़े तो नहीं खाएंगे चोटा सा हलका सा इस एज में आपकी में मोटी वे होना चाहिए कि आप जितना फूट बच्चे को इंट्र हो दे तो उसके उपर ध्यान देना बच्चा धीरे धीरे अपने हाथ से खाना सिक जाएगा लेकिन खाने की आदत डलवाना बहुत इंपोर्टन्ट होती है इस एज में तो क्या करना एक चोटा सा पैंकिक बना के थोड़ा सा घी मेने चारों तरफ लगा दिया फिर उसको ट खाना दो उसकी आदद बहुत अच्छी हो जाता है अगर गरे में जैसे डाल में ठोड़ा सा डिप कर लिया तो रोटी बहुAwasti साफ्ट हो जाती है ना उसके बाद मैस करके दे सकते हो दूद्रोटी अगर खाता है बच्चा मोक्ष को दूद्रोटी नहीं पसंद है तो तो में नहीं देती ऊए दाल रोटी कहाता है तो दूद के साथ भी बच्चे को दे सकते हैं नरम हो जाता है जैसे गरम दूद में अगर रोटी को टुकडा टुकडा करके हम लोग डालते हैं तो सॉफ्ट हो जाता है फिर उसको अच्छे से थोड़ा सा हाथ में मैश करके दे दो तो बच्चे खा लेता है तो उसे साब से दिनर में ने रात को मोख्ष को ना इसे चावल वाला मेन अभी तक नहीं दिया है कभी रोटी कभी इडली इसी तरीके से मैं उसको देती हूँ और डिनर करने के बाद आदा गंटा ही जगा हुआ रहता है बहुत तेर तक जगता नहीं है जगा हुआ रहता है और सोने से पहले एक बार जरूर फीड करवा कर ही बच्चे को सुलाना ताकि जो भी थोड़ा सा बच्चे का स्ट्रमक खाली हो जाता है डिनर के बाद बच्च अराम से फीड करके पूरी रात तक अराम से उसका नीद कंप्लीट हो बस वो सुबा फिर फीड लेने के लिए उठे तो इस एज उनके साथ और को बांडिंग करना उनके साथ मस्ती करना बहुत अच्छा लगता है मोख्ष को अपनी दीदी के साथ खेलना बहुत जादा पसंद आता है और यह वाला गेम चलता ही रहता है सूटकेस के साथ और चीज देखना कि इस एज में बच्चों कुछ सिखाते हो क्ल करने के लिए बोलती हुँ तो बहुत कुछ हो जाता है अंड उसके बाद हो जाता है नाइट और करीब 9.30 मैकसिमुम मैकसिमुम 9.30 तक उसका गुड़ नाइट हो जाता है यह ओप आपको आज शेर और सब्सक्राइब जरू करिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में वाई टेक कर